नमस्कार, स्वागत है आपका अपने Constructionzone चैनल में। तो आज की वीडियो में जो है हम दोस्तों ips waterproofing और brick bat coba, इन दोनों में से कौन सा बेहतर है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इन दोनों का कंपैरिजन करके देखेंगे कि कौन सा बेहतर है और कौन सा नहीं, इसके एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, इन सभी के बारे में हम देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए और पूरी डिटेल देखने के लिए इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। और चैनल पे अगर आप नए आए हो तो थोड़ा सा कष्ट करके सब्सक्राइब कीजिए और आपके कोई सवाल हो तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं हम कौन सी waterproofing सबसे अच्छी होती है। दोस्तों होता यह है कि जब हम घर कंप्लीट कर लेते हैं तो waterproofing तक आने तक हमारे पैसे खत्म होने लगते हैं या फिर वहाँ तक आने तक हमारा बजट नहीं रहता। और लोग क्या करते हैं, जब भी उनका घर जो है वो leakage होने लगता है तभी वो waterproofing प्रोसेस शुरू करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। आपको waterproofing जो है जब भी आपका स्लैब कास्ट होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा छः सात महीने के अंदर ही आप waterproofing कर लीजिए, जिससे आपकी जो छत है वो सुरक्षित रहती है। ये नहीं कि वो सिर्फ leakage हो रही है इसीलिए आपको उसका waterproofing करना है। waterproofing जो है वो सिर्फ waterproofing का काम नहीं करता, बल्कि वो जो है आपको वेदर प्रूफिंग का भी काम करता है। जो कोई भी आपका स्लैब है उसको वो तपती धूप से भी बचाता है, तो ये अक्सर ही उसका फायदा होता है। जब भी आपका slab leakage होने लगता है, मतलब कि जो है समस्या गंभीर होने पर ही आप उसके तरफ ध्यान देते हैं। ये नहीं आप दोनों में से कौन सा भी waterproofing कीजिए, पर आपके घर के छत के लिए waterproofing करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस चीज़ को आप ध्यान में ज़रूर रखें। तो दोस्तों जानते हैं पहले ips waterproofing क्या होता है और brick bat waterproofing क्या होता है। ips waterproofing मतलब इंडियन patent stone, यानी कि जिसे हम प्लेन घोटाई कहते हैं। प्लेन घोटाई जो होती है इस ये waterproofing का एकदम बेसिक और बहुत ही पुराने तरीकों में से एक है। और दूसरा जो होता है वो है brick bat coba. Brick bat coba मतलब क्या होता है, जिसे हम टुकड़ा घोटाई कहते हैं, जिसमें कि ये होता है कि ईंटों का टुकड़ों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं और कुछ जगह पे पूरी की पूरी ईंटों का भी इस्तेमाल कर दिया जाता है। हालांकि पूरी ईंटों का रेट ज़्यादा होता है और टुकड़ों का कम होता है, इसीलिए टुकड़ा घोटाई ज़्यादा करके लोग प्रेफर करते हैं। इसीलिए आप क्या कीजिए, अगर आपको थोड़ा बहुत खर्च बचाना है तो आपको टुकड़ा waterproofing कीजिए। तो ये दो टाइप होते हैं जो कि मैंने आपको एकदम सिंपल भाषा में बताया। तो हम देखते हैं इन दोनों के बारे में हमने सेपरेटली वीडियो बना के रखी है। आई बटन में उन दोनों वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा, आप जाकर उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। उसका cost कितना आता है, उसकी प्रोसीजर क्या है, इन सभी के बारे में हमने उस वीडियो में डिस्कस किया है। तो दोस्तों देखते हैं हम मटेरियल क्या क्या लगता है। जो ips waterproofing होता है, जो प्लेन घोटाई हमने कहा, उसके लिए हमें ग्रीट लगती है, सैंड लगती है, सीमेंट लगता है और वाटर लगता है। Compare to IPS brick bat coba जो होता है, टुकड़ा घोटाई, उसमें हमें थोड़ा ज़्यादा मटेरियल लगता है, जो कि है ब्रिक टुकड़ा, सीमेंट, सैंड एंड वाटर, इन चीज़ों का इस्तेमाल होता है। अब देखते हैं cost.
जो मटेरियल है वो IPS घोटाई में कम लगता है, इसीलिए पहला एडवांटेज होता हो जाता है IPS waterproofing की तरफ। और इस वीडियो को अगर आप पूरा ज़रूर देखेंगे तो आपको पूरी आइडिया आ जाएगी कि आपको कौन सा waterproofing करना है आपके घर के लिए, इसीलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अब चलते हैं हम cost की तरफ। जो cost होती है वो IPS waterproofing में जो है वो 30 से 40 रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लगती है। इसमें इंक्लूड है लेबर चार्ज। और जो brick bat coba होता है, टुकड़ा घोटाई, उसमें पचास रुपए से लेकर साठ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्च आता है। यानी कि हम मान के चल सकते हैं कि तीस से चालीस हज़ार रुपये तक खर्च हज़ार स्क्वायर फीट के लिए आ सकता है IPS घोटाई के लिए। और जो brick bat coba है उसको पचास से साठ हज़ार रुपये तक खर्च आ सकता है हज़ार स्क्वायर फीट के लिए। अब ये डिपेंड करता है डेफिनेटली आपके एरिया और मटेरियल अवेलेबिलिटी और मटेरियल के cost के ऊपर, आपके एरिया अनुसार ये ऊपर नीचे हो सकता है। तो इसमें अगेन एडवांटेज आ जाता है IPS waterproofing का, क्योंकि उसको जो है बीस से पच्चीस हज़ार रुपये तक कम खर्च आता है हज़ार स्क्वायर फीट के लिए कंपेयर टू टुकड़ा गोटाई। तो ये डेफिनेटली एडवांटेज हो जाता है IPS waterproofing की तरफ, प्लेन घोटाई की तरफ। अब आते हैं हम वेट की तरफ। बहुत से लोगों को लगता है कि वेट का क्या मैटर होता है, तो वेट देखिए IPS waterproofing जो है वो डेफिनेटली लाइट वेट होता है compare to brick bat coba, क्योंकि उसमें brick bat का इस्तेमाल होता है। नीचे जो है मोटर का लेयर आता है, बीच में मोटर प्लेस किया जाता है, और तो और ईंटें होती है उसके ऊपर फिनिशिंग कोट आता है, इसकी वजह से उसका वेट डेफिनेटली बढ़ जाता है। अंदाजन आप मान के चल सकते हैं कि 1900 से लेके 2000 केजी पर एम उसका वेट होता है brick bat coba का, और जो है IPS waterproofing का इससे बहुत ज़्यादा कम होता है। इसीलिए आप आगे हम अगले पॉइंट में देखेंगे कि किस जगह पे आपको इसका फ़ायदा होता है और किस जगह पे नहीं होता है। तो लाइट वेट के मामले में जो है IPS यानी कि प्लेन घोटाई को ही उसका एडवांटेज मिल जाता है। और तो और आगे जो है हम चौथा पॉइंट देखते हैं, वो है टाइम। जो IPS waterproofing है वो बनाने के लिए बहुत ईजी है और उससे बहुत कम टाइम लगता है कंपेयर टू जो है brick bat coba के कंपेरिजन में। brick bat coba में होता है कि आपको पहले दिन मोटर प्लेस करना पड़ता है, उसके बाद में ब्रिक को लेइंग करना होता है, और उसके बाद में जो है क्यूरिंग होने के बाद चार पाँच दिन बाद आप उसको फिनिशिंग लेयर देते हैं। तो ये डेफिनेटली अगेन जो है चौथा एडवांटेज भी जो है वो IPS waterproofing की तरफ ही जाता है कि उसका जो टाइम पीरियड है वो कम लगता है। अलग अलग केसेस में आपको अलग अलग waterproofing ही करना पड़ेगा, ये नहीं कि आप सभी जगह पे घोटाई IPS waterproofing करेंगे। इसीलिए हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब जो डेफिनेटली जो इफेक्टिवनेस है या फिर ड्यूरेबिलिटी है वो brick bat coba की यहाँ पर ज़्यादा आती है। अब जब भी आपने देखा होगा कि brick bat coba जो है उसको लाइफ ज़्यादा होती है, उसके बाद में जो IPS waterproofing होती है उस brick bat coba जो है वो टुकड़ा घोटाई उसके कंपेरेटिव में कंपेरिजन में ज़्यादा लाइफ नहीं होती। होता यही कि जब भी आप brick bat coba करते हैं तो brick bat coba जो है वो अच्छे से आपका जो टेम्परेचर है वो भी मेंटेन करने में आपकी मदद करता है। पर जब IPS waterproofing आप करते हैं तो IPS waterproofing होने के बाद चार पाँच साल बाद होता है कि हीट की वजह से जो है वो बीच में बबल तैयार हो जाते हैं और बाद में वहाँ पर वो IPS waterproofing जो है वो प्लेन घोटाई होती है, वो जो है वहाँ पर फट जाती है और फटने की वजह से वहाँ पर फिर से leakage का प्रॉब्लम जो है वो स्टार्ट हो जाता है और ऐसे वक्त में आपको वापस से जो है waterproofing करना पड़ता है। और जहाँ जहाँ तक बात आती है brick bat coba की, वो इतना इफेक्टिव होता है कि उसे जो जहाँ पर ज़्यादा वाटर का इस्तेमाल होता है ऐसे जगह पे इस waterproofing का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि बाथरूम का waterproofing के लिए भी आपने देखा होगा कि brick bat coba का ही इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए जो है ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ज़्यादा leakage जो है आपका जो है वो कंट्रोल लाने में जो है brick bat coba ज़्यादा इफेक्टिव और कारगर होता है। और तो और वो लॉन्ग लाइफ भी होता है। इस तरह की जो IPS में प्रॉब्लम आते हैं वो डेफिनेटली brick bat coba में प्रॉब्लम नहीं आते। और IPS में अगर वर्कमैनशिप पुअर है तो उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा जल्दी कम हो जाती है, क्योंकि अगर मोटर सही से मिक्स नहीं किया गया प्रॉपर तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है IPS waterproofing में। तो आपको इसीलिए ध्यान में रखना है। अगला ये ये जो ऊपर के सभी पॉइंट्स है, चारों पॉइंट भी एक साइड में रह गया और ये जो ड्यूरेबिलिटी है और लॉन्ग लाइफ है, ये पॉइंट जाता है brick bat के फेवर में। इसीलिए brick bat coba सबसे ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। सबसे ज़्यादा मैं खुद भी इसको रेकमेंड करूंगा, अगर आप कर सकते हैं तो brick bat coba को ही डेफिनेटली कीजिए। थोड़े पैसे ज़्यादा जाते हैं पर आपका waterproofing जो है वो ज़्यादा इफेक्टिवनेस से हो जाता है। अब लास्ट का पॉइंट जो है जिसमें हम कंसिडर करेंगे कि आप किस जगह पर इन waterproofing को कर सकते हैं। देखिए ips waterproofing जो है वो सूटेबल है अगर आपका बहुत पुरानी बिल्डिंग है, आप वो उस पर ज़्यादा लोड नहीं बढ़ाना चाहते हो तो ऐसे situation में आप brick bat IPS waterproofing कर सकते हैं। पाँच छः साल बाद अगर आप अपना ऊपर का फ्लोर बनाने वाले हो तो ऐसे situation में भी आप ips waterproofing को कंसिडर कर सकते हैं। मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी, अगर आप पाँच छः साल बाद अगर आप ऊपर के मंजिल बना रहे हैं तो आप डेफिनेटली नीचे की तरफ ips waterproofing कर सकते हैं। और अगर आप मान के चलिए आपका घर नया नया बना हुआ है और अगर आप इसके ऊपर कोई मंजिल नहीं बनाने वाले और आपकी आपकी leakage की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही, तो ऐसे situation में मेरे रिकमेंडेशन ये रहेगी कि आप brick bat coba यानी टुकड़े घोटाई ही करें, जिससे कि आपको डेफिनेटली मदद मिलेगी। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको पता चला होगा कि ये दो waterproofing अपने अपने एरिया में जो है वो अच्छे साबित होते हैं। जो ips waterproofing है आप अलग केस में इस्तेमाल कीजिए और जो brick bat coba है आपके situation अनुसार आप इस्तेमाल कीजिए। हालांकि brick bat coba जो है इसमें थोड़ा सा पैसा ज़्यादा जाता है, पर आपकी जो leakage की समस्या है वो तुरंत ही सॉल्व हो जाती है। आप कौन सा भी waterproofing कीजिए, पर ये मत कीजिए कि जब भी आप पाँच छः साल बाद आपका घर बहुत ज़्यादा leakage हो रहा है तब आप waterproofing कर रहे हैं, तो ये गलत हो जाता है। जो आपका कोरोजन प्रोसेस जो स्टार्ट हो जाती है, जो स्लैब को आपका ख़राब होने की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है, वो बहुत शुरू से शुरू हो जाती है। तो इसके लिए आपको इस इन चीज़ों का ध्यान रखें। अगर आप अपना घर सुरक्षित और लॉन्ग लाइफ चाहते हैं जो कि लॉन्ग लाइफ तक टिके, तो आपको कंसिडर करना चाहिए waterproofing. कौन सा भी waterproofing कीजिए, पर waterproofing डेफिनेटली आपके घर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और जो leakage जो है वो घर के लिए कैंसर की तरह होता है, इसीलिए जिस जितनी जल्दी आप उसका ट्रीटमेंट करेंगे उतना जल्दी आपके घर के लिए अच्छा होता है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और जैसा कि मैंने आपसे कहा, अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थोड़े बहुत कष्ट अगर आप लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो यह हमारे लिए अच्छा ज़रूर रहेगा। आपके कोई सवाल हो तो आप डेफिनेटली कमेंट कीजिए, आपके कोई सुझाव हो तो वो भी डेफिनेटली कमेंट कीजिए। आपके आप चाहते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ उसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आप बेल आइकन को दबाते हैं तो बहुत अच्छी बात, ये तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात हो जाएगी। धन्यवाद।